दोस्तों शुरू करते हैं हमने कल आता देख लिया था आज थोड़ा सा लंबा है तो अप्रिकली लेना पड़ेगा ताकि हम सीवन को कंप्लीट कर सके दोस्तों देखते देखते पोने तीन मैने हो गए हम लोगों को पता नहीं चला दोस्तों आप सोच लिजे आपके चार मैं कितने इंपोर्टेंट है अगर आप लोगों ने वाकई में अपने आप क्योंकि मेरा उद्देश्य यह अगर मैंने आपको कुछ सीखाया तो आपको नालेज आपके प्रैक्टिस में मिलेगा दोस्तों और अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर पा रहा है सई तो यह मेरी कमी हो कर यहाँ पर बहुत डीम में बता रहा हूं और कई बुक्स का सा उर्स आपको बता रहा है और मेरा अनुफौंत इंवरे उख़िया था आज लगल कर वह हम पात करते हैं दोस्तों की जितनी भी या मेल कि जितनी भी जैनटल और किसी इनाटल और्योंगर म उतंश्य होने वाला कोई भी बैनाइन ट्यूमर हो या मैलिगनेट ट्यूमर हो दोस्तों अगर फॉस्ट स्टेज में उसका सीधा रिलेशन होता है सीवन से दोस्तों जैनि सीवन वापन मेडिसीन याद रखेगा इस बात को यही इंडिकेट करता है कि कोई भी कैंसर ग्रोथ हो अब कैं के सीवन फर्स्ट स्टेज की मेडिसेन आता है जो सेकंड या थास इम सीवन से शकात है ताह। ऒझे सकते हैं थामारे मेडिसीन की मेलीशीन था ऑस्ट सीडेट के मैं मेडिसीन सीवन द सोटी किसी कारण्वर्स वहाँ कर दोस्तों चाहलं बाब हम आश्काल फलारे फलारे डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेते रहे दोस्तो उस कंडिशन में क्या होगा दीरे दीरे वह बैणायन ट्यूमर वायरल बैक्टीरियल ग्रोथ के लिवल पर दोस्तों बहुत ज़ादा और नेक्रसेज होगा तो definitely मान के चलिये हमारी बोडी के लेवल पर जो ग्रूथ होनाँ चाहिए वो नहीं होगी और वो नहीं होगी तो यह destruction होगा और यही दोस्तों इस प्रकार के स्थिति की best medicine सीवन है दोस्तों यही कारण है दोस्तों बेनाइं ट्यूमर अगर आप देखो कि तो पहले local area में होता है दोस्तों उसके बाद धीरे धीरे वो area जो होता है general हो जाता है हम इसलिए कहते हैं कि जब malignant ट्यूमर जनरल पहले से ही हो जाता है याद रिखिएगा कभी भी बेनाइं ट्यूमर होगा देख पार्ट में होगा लेकिन अगर कोई malignancy यहनी cancerous growth अगर develop हो जाती है दोस्तों आप मान के चलिए वह starting से ही कर सकता है अर्था बाडी में फिल सकता है जिसके भलसुरूप आपको यह ध्यान रखना है यह हमारा सिद्धानत है इलेक्टों में पैदका कि यहाँ पर ब्लड और लिम्प वहाँ पर तूरंट इन प्योर हो जाएंगे दोस्तों यहनी अगर महा पर किसी भी प्रकार से गैंसरस ग्रूध के फिलने के कारण वहाँ पर आप माध्यम देखोगे माध्यम क्या है तो आपको ध्यान रखना है ब्लड और लिम्फ यह वो माध्यम होता है जिसके माध्यम से वहाँ पर पूरी बॉड़ी में इन्फिक्शन स्प्रेड होती है दोस्तों अतर याद रखेगा दोस्तों ऐसे पेशन का इलाज करते समये ट्रीटमेंट करते समये आपको ब्लड और लिम्फ को फ्यूरीफाई करने के मेडिसीन सबसे पहले देना पड़ेगी इस बात को गोर करिएगा मेरी बात को कि जब भी किसी कैंसर के पेशन को आप ट्रीट करते हो वहाँ पर आपका सबसे पहला उदिश होगा ब्लड और लिम् लखेगा यह वो मिद्यम होता है जिसके माध्यम से दोस्तों आप वहाँ पर किसी भी प्रकार के कैंसर को फेलने से रूखेंगे ठीक है इसलिए आपका सबसे पहला अद्दिश यह होता है कि जब भी कैंसर का पेशेंट आपके पास आता है इंप्यूरीटिस को लेकर आता ह है तो आपका पहला सिद्दान्त क्या होना चीए आप कैंसर पर बाद में काम करिए कैंसर एक नहीं जाएगा लेकिन फेल जाएगा और सबसे पहले रोकने के लिए आपको जनरल टानिक हमाँ पर प्रयोग करना पड़ेगा दोस्तों और यही कारण है यहाँ पर आपको अज़िए इस कंडिशन में हमको सबसे पहले चाहिए कि हमको ब्लड और लिम्ट को फ्यूरिफाय करना दोस्तों और यही कारण है जब हम इस परकार का लेवल चाहेंगे तो सबसे पहले हमको सपोर्ट करना पड़ेगा ब्लड प्यूरिफिकेशन के लिए तो दोस्तों अग मैं आपको ब्लट प्यूरिफायर बता हूं तो जो मैंने पावर बूस्टर आपको बता है यह मैजिकल ब्लट फूरिफायर होता है इस प्रकार की कंडिशन के लिए याद रखे कर दोस्तों जब कैंसर के बाता आती है तो कैंसर में जनरल टानिक से भी दसगुना ज्यादा काम करता है दोस्तों क्योंकि मैं तीन मेडिसिन को जितने में बुक्स पढ़ी है जितना भी अपना अनुभा हुए उसके आधार पर मैं आपको बताता हूं एस वन सीवन एवन यह जो प्राइमरी स्टेज का कैंसर होता है जहां पर ब्लट और लिंप इंप्यूर होता है तब य एक बहुत बड़ा प्रोटोकॉल होता है इसलिए मैंने आपको ग्रेंगरीनाल फूर्ट बता है ग्रेंगरीनाल फूर्ट में अगर आपको लग रहा है कि यह सीवन के पांच डॉप डाल लो दोस्तों ठीक है इसकी कारण क्या होगा यह कैंसर के लिवल पर चला जाएगा औ आप देखेंगे दोस्तों महाँ पर सारी इंफिक्शन सबसाइड हो जाएगी और कैंसर ग्रोथ भी रिडिउस हो जाएगी और यही कारण है कि हमें किसी प्रक्टिकल किसी बड़े प्रोटोकॉल के जड़त नहीं पड़ती है हम इसी प्रकार के छोटे-छोड़ प्रोटोक दिखोगे कुणा उसको दूसरे रूप में तकलिफ मुहाँ पर सामने आने लग जाती है दोस्तों जैसे समय और पैसा दूनों का दूरूपियों का आप करते हैं उसके बाद धीरे-धीरे-धीरे करके फिर से आपकी डीस आपके शरीर में बढ़कर आजाती है दोस्तों और यही कारण है कि आप जो पेशन को समझाते हैं उसको एक ही चीज आपको समझाना है कि आप या तो तुरंत रिजट ले लिजे बाद के लिए तैयार है ठीक है बाद में और डबल पैस आपको लगेगा और बहुत जादा नुकसान होगा या फिर एलेक्ट्रों में पैस से साइदा कम हो यह नहीं मिले दोस्तों तो इस मेडिसीन का सबसे पहले हाई डालिशन दिए एक या दो खुरा याद रिखिएगा इस प्रोटोकॉल को मैं आपके सामने आप में से कई लोग जो सीनियर है वो इसको प्रूब करेंगे मैं उम्मिद करूंगा कि आप कोई भी कै तब वहां पर दोस्तों आप लोगों को ध्यान रखना है सबसे पहले आपको कोई भी मेडिसीन का दो या तीन डोज हाई पोटेंसी में देना है जिस औरगन का कैंसर है उसकी इस्ट्रक्च्रल मेडिसीन उससे वह जो जनरलाइजिशन हो रहा वो रुप जाएगा यहनि माल में पिंक्रेस में भी चला जाएगा तो सबसे पहले आपको रूकना जरूर यह जब नहीं रूकेंगे तो फेल जाएगा दोस्तों इसलिए याद रखें दोस्तों यदि पूना मेडिसीन देने के बाद में लाब अगर कम हो रहा हूं याद रखिएगा यह बहुत बड़ा स अच्छा काम नहीं करती ठीक है उस रेजिस्टेंस को हटाने के लिए आपको वर्टू की पाँज गुली जो वर्टू होता है हमारा यह वर्टू की फाइब ग्लूविल्स खाली पेट सुबह मौनिंग में बीना मूद होए बासी मूद आपको चूसने को देना है उसको रो जो बन नहीं हो रहे होता है दोस्तों कभी-कभी दर्ध में अपने आप रहत मिल जाता है कभी-कभी मैंने प्रेक्टिकल देखा है कफी तमाम कोशिशेंते के बाद में भी erk occupancy बन करना हो जसकी में मेडिसें सीवन और ऐसी कंडिशन में यही कारण है कि जो संजीवनी दोस्तों संजीवनी किसी भी प्रकार के कैंसर का पेन या किसी भी प्रकार के इमोबलाइजेशन का पेन होता है उसमें 2020 ड्रॉप या टेंटें ड्रॉप हर गंटे बे दीजिए आप जब तक की पेन बंद नहीं हो जाता यानि दिन में 6-10 बार तक दीजिए कंटीनू दीजिए जैसे जैसे पेन बंद होगा उसके बा जिस पर आपका पूरा इलाज वहाँ पर निर्वर करता है इसलिए पेशन क्या सूचता है कि मैंने दवई दी और मेरा कैंसर का पेन बंद हो जाएगा यह लोग जितने भी होते हैं जरूद से जादा समझधार होते हैं ठीक है वो अपने आपको एक एंबी बेस डॉक्टर क नहीं हो रहा आप उसको समझाइए दोस्त कभी-कभी ऐसा सती आ जाती है कि वहाँ पर हम लोगों को दोस्तों बहुत ही पॉजिटिव डालिशन देना पड़ता है यह लोवर डालिशन निमने डालिशन में चार से आठ दोसका जब प्रयोग करते हैं दोस्तों तो रोग वा मैडिसीन चेंज करते हैं ऐसा नहीं करना क्यों नहीं करना सुनिया इस बात को रोग वाले स्थान पर जबाब मैडिसीन देते हो जब वहां सूजन आ गई गलन आ गई भयनक दर्द हो रहा है दोस्तों अगर ऐसी स्तती आ जाती है तो इस स्तती से निपटने के लिए दोस्त ततकाल उनी मेडिसीन के हाई डालूशन का प्रयूप करना आपको बदलना नहीं है आपको खुश हो जाना है लेकिन पेशेंट को कैसे समझाओगे आपको खुश हो जाना है कि आपने जो मेडिसीन सेलेक्ट करी हंड़ेट परसंट है मैं पहले भी बताते है रहा हूं लेकि को भी तसल्य हो जाएगी और पेशेंट का जो सिंटम है वह सबसाइड हो जाएंगे दोस्तों याद रिखेगा इसकी करने से मैक्जिमन केसिस में आपको रिजल मिल जाते हैं दोस्तों लेकिन कई बार ऐसा होता है प्रते क्रॉनिक बिसीजिस मां किसी ने किसी प्रकार का प बॉल आप होकर जंडल यानि बहुत जगह फैल चुकी होती है उसका फैला हो चुका होता है उसके कारण क्या होगा टॉक्सिंट जो होता है बहुत सारा पाइजन बॉड़ी में आ जाता है तो एक एक ता आप बिलकुल जहर बाहर निकाल नहीं सकते हो ठीक है तो जब आपक को डिटॉक्सिफाइब करना पड़ेगा आपको दोस्तों ठीक है इसलिए दोस्तों बॉड़ी का नेच्रल नियम है कि बॉड़ी के अंदर किसी भी प्रकार को बॉड़ी टॉक्सिक मेट्रेल को रहने नहीं देती है दोस्तों याद रखेगा क्यों नहीं रहने देती क्यों के लीवर का काम है लीवर हमारी बॉडी में जितना भी और केटाबोलिक के रूप में जो प्रोसेसर का काम करता है उसमें जो भी आपके बॉडी के अंदर रहना है वह रहेगा और जो बाहर निकालना है लीवर उसको टॉक्सिफाय करके तोड़ के चुटे-चुटे इसलिए को किसी भी करते हो तो आपको मिशन को देते हो देन मान के चलिए आप जितने भी पॉज्टनेसश से से होते हैं उसको शिरीर से अंदर से बाहर निकालते हो दोस्तों और बहुर से आया हुआई जितने भी सिप्सेंस होते हैं आपकी बॉड़ी करती है जितना भी ट्वार निकालने वादे में तो läज़ी जल्थी महालेश्शंट में तब आप जाकर आपका purification महाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों लेकिन याद रखेगा कई बार ऐसा होता है जो बैक्टिरिया के रूप में होते है वह सरी से बहार निकलना चाते याद रुखिएगा वह सरी नहीं निकलना चाते और जब उनको पता है क्योंकि हमारी इंटेस्टानल रिजन में दोस्तों गूड़ बैक्टिरिया 1.5 जो हमारे डाइजेशन के प्रोसेस में बहुत ही इंपोर्टेंट रूल अदा करते हैं इसलिए याद रखेगा बैक्टीरिया उन्हें भूल मिल जाते हैं और धीरे-धीरे कई बैक्टीरिया जोते हैं उनका साथ लेकर आक्रमन करते हैं दोस्तों जिसके भलसुरूप एक तीस बडूप और यह करन हैं यह सबसंशन से उत्पन होते हैं कुछ मातरा में तो शरीर से बहार निकाल दिया जाते हैं हमारी जो बॉड़ी के मेक्रों जैर्टिक ऑप्र निकालते हैं दोस्तों लेकिन क्या होता है जब बहुत इस्ट्रॉंग होते तब क्या संपूर सिस्टम को इंप्यूर करते रहते हैं धीरे धीरे करके वहाँ पर इंप्यूरिटी डेवलप करते हैं और धीरे धीरे हमारे पूरी बॉड़ी को दोस्तों हमारी पूरी बॉड़ी को बहुत ज्यादा वीग बना देते हैं और जगल जगल अपना प्रभाव दिखाना श्रूप करता है जिसके फलसुरूप दोस्तों एक साथ multiple symptom multiple diseases के रूप में हमारे सामने आते दोस्तों इसलिए आप देखोगे आज के समय में multiple disorders बहुत नजर आ रहे हैं क्यों ऐसा हो रहा है दोस्तों अगर शुरू से वह patient हमारे पास treatment लेता है हमारा कुई नेच्रल टानि यह क्या करता है यह डेफिनेटली और गन्स के लेबल पर पूरी बॉड़ी को प्यूरिफाइब करने का था तो इससे कारण क्या होता है उसके बॉड़ी में टॉकिक मेटल नहीं रूपते धीरे-धीरे करके बाहर निकलते रहता है और हमें उसका फीडबेक मि कि एंद हुई कळा से दीरे दीरे प्रहिंट के हो गई दीज्सिस का लेगर तब आप सब्सक्राइब की होका हमें म treaties के level के दिए कब ब्रहन जो मैजर और जो मीस्ट और खेंट के करना है और केवल ब्लड ओर लिंग का फिरिफाइए दोस्तु कि बूरी बॉड़ी के ब्लड और लिंग को प्यूरिफाई करेगा। अब आप को वहाँ पर किसी तेंप्रामेंट को देखने के जरूबत अब आपको वहाँ पर कुछ से आर्गन के मैडिसीन देना है permission करते हैं पूरी के पूरी मेडिसीन को नेगिटिव करके उसे पॉजिटिव मेडिसीन डाल्ड मेडिसीन अपने सब पूरिफाय कर देगी दोस्तों और जब सब चीजों को पूरिफाय कर देगी पूरी बॉड़ी के ब्लड लिम को पूरिफाय करेगी सबसे पहले उस आरगन को करेगे जिस आरगन के तरह आप गए उसके बाद धीरे-धीरे-धीरे करके उसका जरिया बढ़ाओ जनरल टानि के blood volume को purify करता चले जाएगा और आप देखेंगे आपकी body का functional approach अच्छा हुआ तो automatic structural approach भी आपको support करने लग जाएगा दोस्तों याद रिखेगा यही कारण है जब मालो कहीं पर आपने operation करा है और उस इस्थान पर अगर आपने दोस्तों देखा सीकाई के वे उस तथान पर आप देखोगे कई छोटे-छोटे बूमर जैसे अपसे जैसे गुल्ठिया टूमर पस discharge डेवलप हो जाता कई बार आपने देखा होगा operation करा है उसके बाद देखो तो वहां से टाके में से पस आ रहा है दोस्तों ठीक है ब्लट के जितने भी वहां पर इस्तुरूत होते हैं वहां बैक्टिरिया इंफिक्शन होती है तो जब operation किया जाएगा तो बहुत बैक्टिरिया निकलेंगे दोस्तों ठीक है और बहुत सारी काम्प्लिकिशन आपको देखने को मिलती है यही नहीं दोस्तों यह जो poisonous substances होते हैं यह metabolic के लिए भी naturally वास्तविक रूप से वहां पर खराबी का main current बन जाते हैं दोस्तों और आज के समय में हम क्या बोल रहे हैं आप देखो modern science क्या बोल रहा है हिंदुस्तान में 70 से 90% disease का main metabolic disturbances है तो दोस्तों बात को समझ में आ गया ह होगा डिसीज कहां से शुरूई और आंत कहां पर हो रहा है poisonous substances metabolic process को आकर metabolic process में आकर उसको खराब कर देता है और metabolic process खराब होती है तो definitely blood limb sales और tissue का महाँ पर degeneration और destruction प्रारम कर देती है दोस्तों यही तो कारणे की chronic disease में condition develop होती है इसलिए में आपको डीटू डीटू डीट्री के लेवल पर कहा था कि डीवन आप positive में दीजिए डीटू आप neutral में दीजिए डीट्री आप महाँ पर दोस्तों स्पेशल अगर देखोगा नेगटिव में दीजिए तो acute condition में भी अगर इस प्रकार का positivity आता है एक destruction हो जाता है तो महाँ पर डीट्री की ग्लोगल से या डीट्री का लिक्विड आपको देखके देखेगा कितना शालिड रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा दोस्तों इस सिक्रेशन के माद्यम से आपका वो ऑर्गन जिसके लिए उसार्गन के काम को motivate करती रहती जिसे फारेट प्यरा फारेट फीट्री ग्लें इनके जो सिक्रेशन ने क्या काम करते हैं दोस्तों एक डक्ट-लेस ग्रेंड इसमें किसी प्रकार के डक्टन होती जब आपको जरुत पढ़ती है यह हार्मन निकलते उस जगह पर ब्लड सर्कुलेशन के मादम से जाते हैं इन हार्मोन का एक समय होता है इसलिए दोस्तों आप देखो अगर किसी कारण बाद निकलते हैं इसलिए दोस्तों जो लेंफो को लगातार का काम करते हैं दोस्तों वहाँ पर इंफेक्टेड हो जाएगी जिसके कारण आप देखोगे वहाँ पर कंडिशन हो जाएगी यहनि फकने लगेगी गलने लगेगी सूखने लगेगा अअट्रोफिट हो जाएगे हाड़नेस भी हो जाएगद हो जाएगा माद कुशन सके करा गया एक पेशेंट आया कुछ नहीं और आप बोल रहा है कि साहब मुझे पूरी वाड़ी पर इची वो रही तो आपका ध्यान वहाँ पर जाना चाहिए इसको प्राब्लम कहां से शुरू है दोस्तों इसलिए याद रखे पूरे शरीर के जो में में और गन होते हैं इसी के डिजनरेशन या डिस्ट्रक्शन के कारण हमारे फंक्शन जो होते हैं जो सिस्टम होते हैं वह एक दूसरे से जुड़े होते हैं दोस्तों और वहां पर जब किसी सिस्टम का और वहां पर डिस्ट्रक्ट होने लगता है दोस्तों उसका काम कम होने लगता है दोस्तों जो इंफ्लामेशन का सबसे लास्ट पार्ट होता है पेन स्वेलिंग रेडनेस ओडीमा एन लॉंस अप फंक्शन ठीक है यह जो कंडिशन डिवलप होती है तो वहाँ पर दोस्तों अगर वहाँ पर क्यूर हो गया ही लिंग हो गया तो कोई दिक्तत ही नहीं है लेकिन अगर वह हमारे निर्जी औरगन है जो वर्क नहीं करते कम वर्क करते या जो वर्कोलिक औरगन होते हैं जो लगातार वहाँ पर यह पॉजन फैल जाएगा तो डेफिनेटली कैंसर का लेवल बहुत ज़्यादा बॉडी में फैलेगा दोस्तों यही कारण है हमें केवल इन पॉजन के पर ध्यान देना है अगर हमने पॉजन को पून रूप से ब्लड और लीम से प्यूरिफाई कर दिया तो हमने औरगन को कैंसर से मुक्त कर दिया बस एक वर्ड आपके दिमाग में फिट होना चाहिए बस बाकि सब फल तुबाते हैं दो तो जितने लोग कह रहे हैं हम कैंसर हम सब कैंसर को सबको समझवेगा क्योंकि एन्सर से नोटी है ठेक हैं लेकिन रवर्यशू और दिो ने怎么样 करते रहेगा वहां पर उस अर्गन से रिलेटेट सेल्स में Cancer सेल्स वहाँ पर जाकर मोटीवेट होगी डेवलप करेगी और उस अर्गन का डेवलप करेगा तो हमें पता है कि हमारी बॉड़ी में toxic material या poison रुक रहा है और उसी रुक कारण हमारी बॉड़ी में कैंसर डेवलप हो रहा है तब दोस्तों आपको लाइव पता है कि हमारी बॉड़ी में टॉक्सिक मेट्रियल ही कैंसर को जनरेट कर पा रहा है ठीक है तो आपको जब लाइव पता है कि जनरेट ऐसे हो रहा है ठीक है तो फिर जाएगा कैसे सिंपल स है इसलिए हमारा जो treatment है वो भी complex है यह principle यहां पर already proof होता है इसलिए हम कहते हैं कि इलेक्ट्रों में पैथी इस एक complex therapy और complex therapy होने के कारण दोस्तों बहुत ही complicated group में यह काम करती है लेकिन हमारे जितने doctors है ना सारे doctors ने बहुत सारी medicine को mix कर मारा और उसी के लेवल पर वो जानते नहीं है किसी को कुछ भी protocol बता देते हैं लेकिन हम हमारे group बहुत अलग है दोस्तों हम philosophy के पर बात करते हैं अभी जब आपको डिसी का प्रोटो का लेके का बताया जाएगा ना आप मेंसे कई लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं और जब वो प्रैक्टिस का लेवल देखेंगे कि हम तो क्या medicine दे रहेते हैं यहां तो क्या निकल क्या रहा है आपको समझ में आएगा anatomy physiology pathology जो ट्राइंगल है हमने anatomy में देखा हमने physiology अभी हम सब प्रोसेस के आधार पर medicine पढ़ रहे हैं यह पूरे physiological function के आधार पर है और जब हम इसको correlate करेंगे बॉडी का physiological पढ़ेंगे system उसके साथ anatomical system और उस system से related जितने भी मैं इसलिए मना करता है अभी फोटोकल मत पूछो आप जब आप बिजुलाजी पढ़ोगे ना टॉमी पढ़ोगे रूसमें रिलेटेड आपको पैथोलाजी निकल के आएगी कि यह डिसीज है आपको यह सी जितने भी चीज मैडिसीन के रूप में बताया हूं आप उसको देख लीजेगा आपको समझ में आएगा कि हां यार हम तो पर्फ यह ऩके सबसे पहले काम करते ऐसा नहीं कि सबसे पहले का मकरते हैं। यह आरगन पर काम करने के लिए तो तो इसीह का फ्रोट्व में पहुंची न दोस्तों इसलिए टिशू watch the disease यह यह हमारे लिए बहुत काम काता है दोस्तों इसलिए आप जब टैबल प्रैक्टिस में देखते हो तो यह जितने भी सुक्ष्म का जनरेशन करते हो आपका एक वर्ड होना चाहिए यानि वूल बॉडी के ब्लड और लिंप वहाँ पर प्यूरिफाई करना है अगर आपने नहीं क्या तो ब्लड और लिंप और टिशूस को जो कंडिशन होती है दोस्तों वहाँ पर अंदर के साइड में उन टिशूस को बद आदम से अंदर के प्रत्ते का और इसलिए मैटी जी ने दिमाग लगाया दोष्तों उनोंने भी सारी मैडिसन को और्गन के ऊट्रीके कैके हिसाब से तदेर किया और उन्हों ने बताया यह और शार्वन में कर यह ऑरगन को चाहाँ अर्था उस दिसीज में बही जो इन सबसे पहले उस और घंड के लेवल पर ब्लट का फिरीफिकेशन होगा उसके बाद पूरी बॉड़ी का भी ब्लट का फिरीफिकेशन होगा यह लेक्ट्रोमेफ मेडिसीन में बशरते आपको समय देना पड़ेगा आप बशरते आपको options पताओना चाहिए बशरते आपको का प्रोटोकॉल देख लो दोस्तों आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा यही चीज में बता रहा हूं दोस्तों जब ब्लड और लिम्ट को बदल कर भी आप अगर माल लो बहुत बार हम क्या करते हैं ब्लड का टास्फूजन कर देते हैं पूरा ब्लड निकाला दूसरा ब्लड दाल दिया आप देखो ठीक है यही काम किसमें होता है रिनल फेलियर में डालेसिस के किसमें लेकिन ब्लड और लिम्ट को बदल कर भी आप किसी रोग को वहां से रोग मुक्त नहीं कर सकते उस पेशन को दोस्तों याद रखेगा बलकि कुछ निश्चित समय बाद ज किसी दूसरे व्यक्ति का ब्लड भी अगर आपने चड़ाया तो हूँ इमुनिटी का लेवल जनरेट नहीं होता है और इसी कारण से दोस्तों आप देखते आ रहे हो कई लोगों की डैथ हो जाती है इसलिए दोस्तों ऐसी कंडिशन में आप लोगों का इलेक्ट्रों में प प्रैक्टिकल किया कोई ने पूरे इंडिया में घुमके प्रैक्टिकल तो नहीं किया कि मैं चार मैंने महराष्ट्र में प्रैक्टिस कर लो चार मैंने कलकत्ता में कर लो चार मैंने महित मद्ध्यपजिस में कर लो दोस्तों चारों एरिया का पूरी बॉड़ी में आप चल लोग है बहुत डिफरेंस नजर आएगा दोस्तों और यही कारणे कई लोगों को रिजल्ट मिलते हैं कई को नहीं मिलते हैं किसी को वही रिजल्ट लोग हैं लोगों ने निर्मान किया था दोस्तों तो आप इस चीज को बहुत अच्छे से समझ लो और यही चीज आपको बहुत ब्रिलेंली तरीके से समझना है दोस्तों जब आप एस इस्तती में आते हो तो आपको जो भी चेंजिस हो रहा है वैं फंक्शन होगा तो फंक्शन में केवल फंक्शन का सुदार होगा आपका structure नहीं होगा थोड़ा बहुत 10 से 15 परसेंट को भी फंक्शनल मेडिसीन सुधार सकती है लेकिन मुस्टली इस चिर में जो चींजिस आ गया है जो महां पर फाइब्रोसीस हुआ है जो भी डिजनरेशन या डिस्ट्रक्शन हुआ है उसको सुधारने के एक मात्र मैडिसीन का तो इसलिए आप जब स्क्रोफ्लोस ग्रूप के साथ कैंसर ग्रूप के मैडिसीन दोगे तो आप ब्लड लिम और टिशू को बिल्कुल न्यू फार्मेट करोगे उसको बिल्कुल ताजा बनाओगे टॉक्सिक मेटरिल को वहां से हटा दोगे तो डेफिनेटली आपको यह स चैंजस हुए उस चैंजस को महाँ पर हटाने का काम करेगी यही तो कारएं दोस्तों जब आप ट्रीटमेंट करते हो तो सबसे पहले आपको पता केसी चलेगा कि मैडिसीन ने वाद चेंज कर दिया दोस्तों तो यही कारण है दोस्तों ग्लेंट में स्वेलिंग होगी दोस तो वहाँ पर सामने तेग्लेंड में कैंसर का पॉजन पहुच कर उसको ठोस बना देता है मजबूत बना देता निर्जीम बना देता कोई काम का नहीं रखता इसलिए उसको पहले प्रकृती सोप्ट में convert करती है और soft में convert करने के बाद धीरे धीरे उसको महां से बाहर निकालती है दोस्तों और यही main reason है इसलिए अगर कहीं पर कोई organ के level पर अच्छानक कोई symptom बढ़ता है तो आपको बहुत खुश हो जाना चाहिए इसलिए खुश हो जाना चाहिए कि आपके medicine का selection hundred percent सही है बस आप उसी और गन से रिलेटेड हाई potency के medicine तीन से च्छो डोस according to condition अगर तीन में काम होता है तीन ही दो जादा नहीं देना अगर आपको लगता नहीं देने के जरुवत है बहुत deep में है आप च्छो डोस दे दो सुबह शाम सुबह शाम सुबह शाम सभसेंस उसके पैंसर किना उसको इतना भी पास सथाने वहां से वो बाहर निकालना प्रार्ण करता है जिसके भल्सुरूफ ग्लेन मैं वहां पर दोस्तों ऑने लगते है यहां पर टोकर की टेंगे लेट होने लगता है इसलिए दोस्तों कई बाद जबweast में एक दो गठान होती है जब मैं कई बार इससे प्रभावित हो चुका हूँ मैंने जब पेशन को दिया ट्रीटमेंट तो चार-पांच गठाने हम बाहर निकाल रहते हैं आपने बेवकुपी करी और यह हमारी गलती ने आपकी गलती है इसलिए आपको पहले ही पेशन को सावधान कर देना इसके कारण जितने भी पाजनस सब्स्टेंस होते हैं दोस्तों वह जितनी भी वहां से ड्राइप हुई ग्लेंट से वह फिर से सज करने लग जाएगा जिसके भल सुरूफ ग्लेंट बड़ी और एकदम सॉफ्ट हो जाएगी याद रखेगा यही कारण है कि जब कैंसर या कोई टीमर के लेवल पर आप अपना मैडिसीन का फ्यूग करते हो तो वहां पर सबसे पहले ग्लेंस का इलाजमेंट होता है वहां प सबसे पिले उस्तों और जैसे यह चीक हुआ सारी गंदगी वहां से साफ होना शुरू होती है तो ठीक होने का सबसे Latino क्या होता है जब आपको देखने को मिलेगा, डिसी स्क्योर हो रही है, ठीक हो रही है, तो पहला लक्षन होगा दोस्तों, जो मसल्स का कलर है, वो चेंज होगा, जो पस का कलर है, वो चेंज होगा, उसमें पहले बिलकुल पीला, काड़ा, मतलब सड़ा गला, मट्रियल बहार निकलता था, दीरे दीरे आप देखेंगे उसका रंग बदलकर गुलाबी होने लगेगा दोस्तों यह सबसे बड़ा एक प्रोच होता है और अगर गुलाबी कलर होने लग गया वाउन वहाँ पर आप देखते हैं न ड्रेसिंग करकर के रगड रगड के पेशन को ठीक करते है तो वहाँ पर वाउन मवाद में पीला हरापन और सरण जो होती है दोस्तों गलन जो होती है वो धीरे-धीरे कम होने लग जाती है जब ये condition कम होती है दोस्तों तो जब आप starting में treat करते हो तो जो पस होता है जो मवाद होता है दोस्तों उसकी बदबू कैसी रहती है ठीक है बहुत dangerous रहती है आप बिलकुल नाक को बिलकुल बन करकर तुरा के जैसे तैसे आप dressing करते हो और दीरे दीरे आप देखते हो 15-20 दिन बाद आपको सहन करने की शक्ति आ जाती क्यों क्योंकि बदबू जो होती है दीरे दीरे बदल जाती है यानि पेशेंट खुद बुलेगा आपकी dressing के बाद आपके treatment के बाद मेरा दर्द कम हो गया मेरा दर्द कम हो गया पहले मुझे खुब पस जाता था आप पस कमाने लग तो पेन बन करने के लिए जब आप इस पिजरी किसिंस का पांस से पच्ची ड्राब मेडिसीन 15 दिन तक इंटर्नली प्रयोब करते हो दोस्तों तो रोग याद रखिएगा जब ओरिजिनल और मैं हमेशा कहता हूं आपको अगर आप लोगों ने ध्यान दियो मैं हमेशा कहत हूं अगर कोई रोग बहुत डीप में है तो सबसे पहले औरगन को आपको न्यूटिशन देने की जरुवत है तो न्यूटिशन कैसे दो गया न्यूटिशन देने का मतलब होता है कि आप D4 में कहीं मेडिसीन दो या D3 में या D2 में दो या D1 में दो जब आप इस पैजरी क की मेडिसीन करती है आपने 1000 डालिशन दे लिया तो लोकल से जन्रलाइजेशन जो हुआ है वही काम पेन के लेवल पर न्यूटिशन के लेवल पर लणने के शक्ति डालने के लिए दोस्तों आपको पास से 25 मेडिसीन 15 दिन तक इंटरनली देखकर आपको देखना चाहिए कि तो आपको ट्रीटमेंट नहीं बंद करना है continue उस मेडिसीन को तक तक चलाएए डोस कम करते जाएए या डोस को बढ़ाते जाएए दोस्तों यदि आपको कोई भी डालूशन याद रखेगा मैं आपको दू तरीके बता रहा हूँ यदि कोई भी डालूशन आपको नजर आ नेक्स टाइम आए बेनिफिट हो रहा है अपने टेस्स करा कम हो गया उसी को आप 10 की जगे 15 कर दो उसी को पंदरा के जगे 20 कर दो उसी को 20 कर दो उसी को 35 कर दो और उसी को जब 40 लास्त होता है फूटी ड्राप करने के बाद में उसको रिवर्स सिंटम नहीं हुआ आपका कम्प्लीट 5-10 डेज वर्वन को डारेक्ट मार्निंग में आप दे दीजिए अगर उसके बाद में आप चेक करा लिजे अगर उस मैडिसिन देने के बाद कोई भी सिंटम आगे नहीं आया इसका मतलब आपके डिसिस कम्प्लीट हो चुकी क्यों हो चुकि हमें टेंशन नही हम लोगों की गलती नहीं है लेकिन कभी-कभी हमारी भी गलती होती है हम लोग पेशिंट को बता नहीं पाता है और पेशिंट समझ नहीं पाता है पेशिंट को डारेक्ट बोल देना अगर आप बीच में आराम होने के बाद अगर मेडिसिन लेना बंद कर दोगे आपके फि कि दोस्तों एक्यूडोप्राणिक बिसिस को अगर आप समझते तो गलत करते हैं यही बात है और यही पेशिंट ज्यादा समझता है पेशिंट को लगता रहे तो डॉक्टर पैसे कमाने के लिए हमें बार-बार वोला रहा लेकिन उसे नहीं बता है कि कोई भी रोग होता है त दोस्तों उसीलिए हम करते हैं हमारे में कितने हम किवल और दे दिया या किसी दोस्त को वाटसब करा उससे फून पर पूचा, उठाके दे दिया करती है तो इसलिए जब मल्टिबल डिसॉड़र होता है हमें सूचने की जरवत नहीं है ना भाइ परसेंट उस दीसिस को पहले मिलती जुलती नहीं हो ठीक हो जाती है दोस्तों यही कारण है अभी डालेसिस के पेशेंट में डॉक्टर घजिन दसुंदी ने को गलती से दे दिया ठीक है आप बात मानों कि दो महिने होगे उसने डालेसिस नहीं कराया अच्छा लग रहा है आप मुझे बता दिये कि यह कहां का प्रोटोपाल है दोस्तों आप मुझे बताइए क्या यह किद्नी पर काम करता है नहीं ना तो फिर इसने कैसे दे दिया करता वो किवल S6 में है तो किद्नी पर काम करने वाला तो इसी लिए आपको इस प्रकार के जितने भी शारिरिक सिंटम्स आते हैं उसको यह देखना है कि उस व्यक्ति के शक्ति कितनी है उसको सहन करने का पावर कितना अगर उसके और उसके और में उसके बॉड़ी के लूग किया तो दोस्तों उससे क्या होगा कई सेकेंडरी डिशिस डेवलफ हो जाएगे ठीक है आप एक रोग ठीक करने के कोशिश करोगे दूसरा रोग जनरेट हो जाएगा माल लोग छोटा सो दारन बताता हूं अगर माल लोग आपने गाउट में प्रयोग करा आपने S5 सी फाइब या सी लेवन वेण वन जी दिया लेकिन आपने सी फाइब सी फाइब डवली अभी कुछ लोगों ने मुझे प्रोटोकाल वेज़े सर इसको देने से तकलिफ बढ़ गए मैंने का भाई इसकी क्या ज़रुवत है तो मैं उनको समझाना चाहता हूं कि यह चीज मै बंदगी को डिजॉल कर रहे हो चलो ठीक है सी लेवन वेण वन जी और आपने जनरल टानिक एसपाइब डवली यारी से आपने उसको तोड़ दिया तोड़ क्या ब्लड सर्कुलेशन में लिया है अब ब्लड पुरिफाइब होने किड्नी में गया ठीक है आपने किड्नी का कोई लेना देना नहीं है तो ठीक है आप मत दो आप देखो पेशेंट को उन्हों ने ऐसे किरा फिर भी नहीं दिया दो मैने बाद पैशेंट इतना अख़ल आगया कि बिस्तर पर आगया ठीक है उसके बाद उन्होंने वो प्रोटोकॉल देना शुरू करा सेवन डेज में पेशेंट का अख्रान दूर हुआ और फिप्टीन डेज के बाद पेशेंट बोलता है मुझे खुल के पेशावारा और मेरी उंगलियां जो पहले टेड़ी हो रही थी अब मुझे लग रहा दोस्तों ऐसे नहीं बन जाएंगे उन्होंने मैनत किया है दोस्तों और मैना के बल पर सीखा ठीक है कई लोगों की क्लास लेनी के बाद में वो लोग मेरे पास आए और सभी टेक्निक मिल रही है क्योंकि मुझे भी नहीं मिला कोई गुरू मिलता तो मैं आज आपको क्लास नहीं पुड़ाता मैं भी लाको करोड़ो रुपए की प्रापर्टी लेके बैठा होता है दोस्तों लेकिन हमने यह सोचा पैसा कोई मत्वन नहीं हमारे ग्रूप में जितने डॉक्टर्स है डॉक्टर चमन सर डॉक्टर सुमेश गांदी सर सुरेश गांदी सर प्रकाश ज हमझ में आएगा अब बात करते हैं दोस्तों ड्राइग्लोबूस की म्मP ग्लोबूस या आप डाइरेक्ट क्लोबूस बनाएंगे दोस्तों तो जब आप ठीकल्ज करते हो तो डिफिकल्ट लेबर जब होता है ठीकर सबसी प्रोर्ट पहला प्रोटाकॉल का यहीं बताया जाता है जब किसी को बहुत डिफिकल्ट लेवर होता है दोस्तों पास से दस ग्लूबिलिस आप हर दस मिनिट पे पेशन को दीजिया ठीक है हर दस मिनिट पे अगर आप सीवन में वन आरी की ग्लूबिस बनाके रखेंगे आपको जंजट नहीं होगा आप सीवन के सिंगल भी कर देती वह खाईगी नहीं दोस्तों तो पिर ऐसी कंडिशन कैसे मिलेगा ठीक है तो नुटिशन नहीं मिलने के कारण पानी कम पीने के कारण बहुत सारे कांप्लिकेशन होता है उन कांप्लिकेशन में कई बार हम्नेटिक फ्लूट भी कम हो जाता है इसलिए सीवन वेन वन स्टेशन आपको देखने को मिलती है कई बार हमने देखा है दोस्तों जब यूट्राइन क्रैंपस होता है यह निए यूट्रीस में पेन होता है हम कुछ नहीं करते हैं सीवन के ग्लोबिस दे देते हैं जब सीवन के ग्लोबिस देते इट इंडिक मेडिसीन फॉर एनी ठीक है हम लोग उसको बना करे देते हैं उसका माको टैन नोमोनिया वह नियूमोनिया में अधि कर दिया जाता है और बच्चे के लीवरी के दोरान कुछ हार्मोनल चिंजिस होने के कारण महिलाओं को मिलका का सिक्रिशन बहुत कम होता है दूद कम होता है दोस्तों ऐसी कंडिशन में आप S2C1 के ग्लोबिल्स जब देते हो आप MMP ग्लोबिल्स दो या अल्टरनेट करके S2 पहले सीवन बाद में दोस्ते 5 ग्लोबिल्स फ्रिक्वेंटली हर घंटे पर उसको चुसने को देते हो दोस्तों आप मान के चलिएगा आप ऐसी कंडिशन पेदा कर देते हो कि प्रॉलेक्टिन हार्मोन पिटुटिरी ग्लेंड से बहुत तेजी के साथ बने लगता है तो जाला बने जैने को इंक्रीज करती है उत्लिफाइ के लिवल पलाती है याज देख एगा सीह सेल्के लिवल पर काम करने वाली पहली remedy होती है और पहली remedy होने के कारण दोस्तों ये क्या काम करेगा तुरण पस को फार के यही कारण है कि जब भी cancer का level होता है अगर वो फट के बाहर निकलता है तो ये सबसे बड़ा feedback होता है ये बता रहा है कि हमारी body में medicine काम कर रहा है और गंदगी को बाहर निकाला जा र जरुवत है ठीक है पेशन को समझाने के जरुवत है इसलिए दोस्तों ये बहुत बड़ा अप्रोच है आप जितना motivate होकर आपने concentrate को clear करेंगे उतना ज्यादा पेशन को समझा पाएंगे और जितने पेशन को समझा पाएंगे उतनी ज्यादा quantity में आपका feedback आपका इंतजार कर रहा है दोस्तों याद रिखेगा कई बार हमने देखा दोस्तों फीटस वहां पर डैवलप नहीं हो रहा है ठीक है कई लोग बोलते अरे साब फीटस तो डैवलप बच्चा तो डैवलप नहीं हुआ इसको तो आपको abort करना पड़ेगा सजरी करके निकालना पड़ेगा तो दोस्तों मैं कहता हूं आप दो मैंने इंतजार कर लो दो मैंने बाद भी निकालने ना कोई दिक्तत नहीं ठीक है तो यह फीटस को परिपक करके और यूट्राइन को अंटेक्शन करवा कर एक प्रकार से दोस्तों फीटस को बाहर निकालने में भी मदद करता है यह नही यूट्रेस डेवलप नहीं हो रहा आप सीवन को 1000 पोटेंशी में शुरू कर दो इसी लिए दोस्तों जब फीटस को बाहर निकालने में काम्प्रिकेशन आ रहा है मैडम ने बोल दिया सर्जरी करना पड़ेगी आपको घबराने के जरुवत ले आप पेशिंट से एक दिन का टाइम मिलीजे सीवन वेन वन आरे की ताजी ग्लोबल्स बनाई है कोई दिक्कत नहीं सीवन वेन वन आरे की ताजी दोस्तों वहाँ पर कॉंटेक्शन को बढ़ा देगा और जितना ज्यादा कॉंटेक्शन बढ़ेगा उतने तेजी के साथ यूट्रस एक्सपल्ट हो जाएगा बाहर निकल जाएगा दोस्तों यही कारण है मैमरी ग्लेन का जब भी एपसिस होता है बॉड़ी में कहीं भी ब पर आता है दोस्तों जब वहां पर एक डालेटेड होता है तो वहाँ पर बहुत ही ब्रिलियंटली दोस्तों लेबर को प्रोटेक्ट किया जाता है यहीं यहीं आप देखों यहां पर हम लोग 7 तो मैं आपको सिंपल सा कह रहा हूं केबल ग्लोविस देखे देखेगा सीवन की ग्लोविस देने से ही यूट्राइन क्रैम्स बंद हो जाएंगे दो टैबल प्रैक्टिस की ना अनुपा हुए जो आपको देखने को मिलेंगे यह मेडिसीन का जो एक्स्टरनल इफेक्ट आप पर सेल नहीं है ठीक है बता दो मुझे बगेर सेल का कोई बनाओ इसलिए ऐसा कोई नहीं है जासीवन कामने करती हर बीसीस की फरस्ट स्टेज में उस जगह पर जिस ऑरगन के लेवल पर आपको काम कराना है वहां फरस्ट इस्टेज हो आप सीवन को दे सकते हो चाहे मसल्स ह हो चाहे स्कीन हो मुकस ग्लेन हो नर्वस सिस्टम हो फाइबर हो टिशुज हो अगर आपको लग रहा है कि कोई चीज चलते चलते आचानक वहाँ पर दोस्तों आपकी बॉड़ी में फावरी लॉस हो गया ठीक है आपकी बॉड़ी बिल्कुल काप नहीं कर रही ऐसा लग रहा हो गया आप केवल सीवन की ग्लोबिस को फ्रिक्वेंट लिदे दो ठीक है आपके पास कई पेशिन आते हैं और बोलते हैं कि साब मुझे तो बहुत धरावने सपने याद करिएगा मैंने आप लोगों को कई प्रोटोकल बता है मेनिया बाइपुलर डिसॉडर ठीक है मैंने भी डरावने सपने आते हैं पागलपन के सपने आते हैं जिन लोगों को आलस पन होता है सुस्ती होती है जिन लोगों को छटपटाट होती है जो अपने कोई भी चीज अगर किसी ने बोल दी तो अंदर दबा करें गया तो उसमें बिमारी हुई जाती है स्टेस एंजाइट को बिलकुस रिलाक्स शान्त करतेगी पेशेंट सूने लग जाएगा और पेशेंट को जब नीन प्रापर आने लग जाएगी ना एंजाइटी हो डिप्रेशन हो मैनिया हो बाइपालर डिसाडर हो यह किसी भी प्रकार के डरावने सपने आटोमेटिक लिंक खतम हो जाएगा सपने आना जब आप पड़ों के सेंटल नर्वस सिस्टम तो मैं बताऊंगा कि जब हम नीन को इंसुम्या को पढ़ेंगे नीन को तो नीन को जो पढ़ेंगे ना तो स्टार्डिंग आपके ड्रीम से ही होती है तो ड्रीम से बहुत अच्छे लेकिन डरावने ड्रीम सीवन के बगेर किसी भी महिला के चिकिसा अच्छी नहीं है दोस्तों आपने कर पाऊगे आपको एठी और सीवन को हर प्रोटोकॉल में से एक प्रोटोकॉल में एड करना ही है तभी आप फिमेल की तमाम डिसिस पर हार्मोनल एस वेल एस नर्वस लेवल को कंट्रोल कर करने के लिए के लिये वहां पर जगह पेन होता है आज जो की आपने इस्टान बदलते सान बदलनावाले और जब स्पम और सीमन बड़ेगा तब ही कौण्टिटी बड़ेगी इसलिए सीवन का बहुत बड़ा रोल आपके वहाँ पर फीमेल के और मेल के दोनों के सेल्स के लेवल पर जो हम के बात करते हैं या मेल के स्पम के बात करते हैं तो वहाँ पर उनकी संख्या में ख्यूतिंटी टीप्स में आपको बता रहा हूं दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं हम ल measles ये बात करते हैं तो आपको बहुत सारी चीज में बताने जा रहा हूं और उन ड़ायोशन के भिहाद पर आपको बहुत सारी कंडीशन में मदद मिलेगी दोस्तों कि अप शुरू ह करण़ में आया और सूटा होरा कोई कहता है कि इसका नहीं हो रा तो डोस्तों डाइश्ट ए मैडिसीन वती है एस्टू सीवागर सीवन को बोलो तो ये बहुत बेस्ट मेडिसीन होती एक है अगर ब्रेस्त के साइस को बढ़ाना एस्टू सीवन को फस्ट डिएलिशण में चलाकर वो जो सीटू वाला मैंने फार्मूला बताया तह आपको सीटू में भी बताऊंगा ठीक है तुम्हापर की एट्रॉफी को दूर करने में भी बहुत ब्रिलेंटली रोल आपको नज़र आता है मैंने अपनी क्लीनिक में एक अलग ही स्टीकर लगा रहाता है ब्रेस्ट डेवलोप्मेंट करने के लिए संपर करें डॉक्टर मनीश पाटिदा और मैं मैक्सिमम ज्यादा नहीं दोस्तो लगभग लगभग 90 प्लस लड़कियों के ब्रेस्ट को डेवलप करा चुका हूँ और रिजल्ट अथेंटिक मिलता है दोस्तों यह इलेक्ट्रों में पैट की देन है दोस्तों कई बार रहता है कि ब्रेन अब आपको पता है कि जब ब्लड ब्रेन बेरियर पाए जाता है व बूल नहीं लेता हो उसको जीतना चाहिए उतना लेगा और लेकिन कभी-कभी क्या होता है हमारे बॉड़ी के वर्क का डिमांड जादा होने के कारण मस्तिस्क में ब्लड की कमी हो जाती है दोस्तों इस कंडिशन में भी पावर बुस्टर में सीवन डालके देदीजे आप ठीक है अब पावर बुस्टर में क्या है एवन एवन क्या करेगा तो यही तो कारण है केवल वर्वन के दूड डाल दो वर्वन एक मात्र इसे मेडिसी ने जो ब्लड ब्लड ब्रीन को अखेली क्रास कर जाती है बाकी मेडिसीन ने आप कितना भी दो नहीं करास करेगे हुआ है उसको DRY का वारा हैं जिसको बॉड़ी में पेन हो रहा है किसी को बहुत लग रही है और पर नूटिशन में डोस देते हो और धीरे धीरे उसको आगे उपर ले कर जाते हो आप देखें दोस्तों किसी भी प्रकार का सेल के लिवल पर गडबन होना बहुत यह से ठीक होता है और वहाँ पर जितने भी सीवन के अंतरगत आने वाले जितने भी सिस्टम है जितने भी और गन से उनके स्ट्र कमी हो जाए लेडीस में प्रेग्नेंसी में डिलेवरी के बाद दूद बन रहा लेकिन कम बन रहा बढ़ाना है फस्ट डिलूशन दे दो दोस्तों ग्लेंड में अगर एपसेज हो गए बहुत बेनीफिजियल है दोस्तों क्योंकि यह ग्लेंड का सिंक्रेशन बढ़ा कर ग्ले को बाहर निकालने का काम करती है लिए इसकीन पर फोड़ा फंसी ज्यादा निकल कर जल्दी से वह जितनी भी कंडिशन अंदर गंदगी मोजूद है उसको पका कर बाहर निकाल देती है दोस्तों ताकि कहते हैं कच्छी मेट्रेल को अगर छेर दया तो ना सुर बन जाएगा फिर ठीक नहीं कर सकते बगेर सजरी के लेकिन अगर किसी को आपने पका कर बाहर निकाल दिया मतलब वो छेट के रूप में डेवलप होई वो पक के बाहर निकल गया और वो छेट अंदर से भर के बाहर आ गया तो आप देखो बिल्कुल क्लियर हो जाता है ठीक है तो ऐसी रहने यूटर्स के जितने भी फंक्शन से उनको बढ़ा कर प्रसव को समय पर दर्द के पैदा करके बाहर दखेलना दर्द को कंट्रोल करना यह इसका स्पेसिफिक होता है आपको पता ही नहीं चलेगा कि डिलेवरी के दोरान उस लेडिस को दर्द हो वो लेडिस बोलेगी कि मुझे पता ही नहीं चला कब दर्द हुआ कब डिलेवरी हो गई बिल्कुल नॉर्मल डिलेवरी होती है और विदाउट एनी शौक किसी प्रकार के शौक में नहीं जाती है किसी प्रकार के स्टीरिया की कंडिशन डेवलप नहीं होती इसलिए यह बहुत बैटर करती है दोस्तों यह अगर आप किसी भी प्रकार के डिस में काम करते हो तो उनको बाहर निकालने में सपूर्ट करती है बशरते कुन सी मैडिसीन मालों आपने एसवन सीवन एवन दे दिया तो यूट्राइंग क्रेम को दूर कर देगा ठीक है तो इसी प्रकार से अगर मालों किसी को आपड़वन ने बहुत ज़्यादा गर्मी है तो आपने एसवन सीवन एफवन वरवन दे दिया इससे पेट की गर्मी निकल जाएगी और जब पेट की कमी को पूरा करने का काम करता है याद रखे इस बात को क्या आरबी सी को नहीं बिनाएगी डेफिनेटली बनाएगे दोस्तों इसलिए लीवर और इस्प्लीन के कारे के बढ़ जाने या इनके हाड़न होने या हीपिटो मेगली या इनके अच्छे से काम नहीं कर पाना द सिवं आप की पहली रखे है लेकिन एसी कंडिशन में जब पेशइन डॉक्टरों से गुझर कहाता है आप सिवंको टुफ के तीन दोस दो उसके बाद neutral dose second dilution से अपना course शुरू करो दोतों आप दीखेंगे आपका result authentic मिलने लग जाएगा वोमिटिक हो रहा हो किसी को dropsy होगे सूजन आ गया हो दोस्तों diabetes हो इस condition ने आपको नजर आ रहा है कि यहां पर सेल का रात्मीक द्रस्टी से changes हो रहा है और उस changes को रोकना है उसको correct करना है आप सीधे high dilution दो तीन दोस दो उसके बाद में आप महाँ पर दोस्तों second dilution में लिख है याद रखिएगा जितनी भी एक्यू डीसीज है डीसीज की स्टेट के अनुसार फर्स्ट स्टेज में कोई भी medicine से लेक करोगे तो वहाँ पर 11 यानि एस वन सी वन एवन एफ वन वर वन वेन वन जितना वन है वह आप तो वहाँ पर प्लस जो electricity के जरुबत है वहाँ करना अगर आपको वहाँ पर करना जी यह प्रोटोकॉल होते हैं और यह प्रोटोकॉल आपको इंडिकेट करते हैं कि आप जिस जगह पर काम कर रहे हो वह जगह कितना यूटिलाइस कर रही है उस का इसलिए आपको यह प्रोटोकॉल वहाँ पर जनरेट होते हैं दोस्तों नेक्स बात करते हैं हम दोस्तों सेकंड डालुशन की काफी लंबी मेडिसीन है दोस्तों अभी आपको आदा दिन और लगेगा तो हम अभी सेकंड डालुशन देख लेते हैं फिर हम कल देखेंगे जब हम देखते हैं दोस्तों सेकंड डालुशन का प्रोटोकॉल तो हमें बहुत सारी चीजे समझ में आती है अगर कोई पेशेंट आपको बुलता है कि साब मुझे पेशाब रूप-रूप क्या रही है यानि कही निका यूरिच्णा का लेवल प्रभावी थो रहा इस्ट् अर्लिस टेज में आ जाता है दोस्तों हम डारेक्ट सीवन देते सीटुटुटिप को भी देने की जरुवत ने पड़ती है हम सीधे सीवन को 200 डालुशन में दोसे देते हैं उसके बाद तुरंट ठालुशन में थाड़ डालुशन में देते जिसके कारण स्वैली वहां पर देखते हो गाल के लेवल पर ठीक है गाल और गले में पत्थर जैसी हाट स्वैलिंग डैवलप हो जाती है ठीक है आप देखते हो कि लाज हो गई कई बार आपको लगता है कि यहां बहुत बड़ी पिंपस बड़ी गठान डवलप हो गए आप दर्ते व्याड़ क्या दूर क्या दो टेंशन ही ने सीवन का 200 दिया उसके बाद सेकंड डालेशन दिया 15 दिन बाद आप देख लो कहा है आपके गठान ठीक है अब मुझी कांफिडेंट इसलिए कि मैंने कई केस ठीक किया अब जिस दिन आपने इस प्रकार के कैस के कर ली आप देखे कितने प्रोटोकल जनेरेट करते हो दोस्तों कई बार एब्डोमन के लिवल पर आप देखते हो मिजेंटिक ब्रेंड का अनलाजमेंट हो जाता है ठीक है पेड में बहुत हार्डनेट डेवाप हो जाती कई बार उसको कैंसर समझ लेता है कई बार खटने या स्टाइन के मेडिसीन यानि नैच्रल टानिक के साथ सीवन वेन वन जी का प्रोटोकॉल दे दीजिए आप देखेगा कितनी जल्दी कवर होता है दोस्तों मिजेंटिक ग्रेंड का इलाजमेंट भी काफी हद तक डिजॉल कर देती है दोस्तों उसके बाद ही अगर कई लोग कंसिस में फैन होता है स्फीलिंग होती है छोटी-छटे ओपर छेद हो जाते हैं दोस्तों अब आपको सीवन हाइप प्रोटेंसी में देखर फिर से वहाँ पर सीगन्ट तो शुरू करना परता है कई बार आप आंखों के लिभल पर देखते हो इंजूरी के का रएटक्र हो यह आईड्राप होगा प्लस इंटरेल मेडिसीन में आप वहाँ पर जनलल टानिक में सी एलेवन वेनवन जी डाल कर दे दो आपको कुछ भी अलग मेडिसीन देने के जरुवत नहीं हाँ अगर आखों पर प्रेशर पढ़ रहा है एक तपेली लो पानी धंडा मटके का डाल लो बीजबुन डाल लो एक रुमाल अच्छा लो डुबाओ और आखों के उपर कंप्रेस कर लो आपको बहुत ब्रीलेंट रिजल्ट देखने को मिलता है दोस्तों जेनाटल ओर्गन के जि मिलेगा कई बार आपको लगता है दोस्तों लाइट लाइट का फोटोफोविया होता है और लाइट से बिना इंफ्लामेशन के आपको बहुत ही ज़्यादा दोस्तों और सनी कंडिशन हो जाती है यह आपकी आइलिट्स जो होती है वह पार्शल या पूरी तरह से दोस्तों कई बार हमने देखा है इस परम के लिवल पर कई लोग कहते हैं किस आप इसको जो है वीरे भहुत पतला है प्री मेच्वरेट हो जाता है इसकी स्परम नहीं बन रहे इसको सेक्स के कारण मैमोरी का विकनेस हो रहा है इसको सुस्ती होती है यह एकदम अजीब सा च सेकंड दिजिए बहुत ब्रिलेंट रिजल्ट मिलेगा दोस्तों जितनी भी सेक्शन वीकनेस होती है वह दूर होती है जितनी भी जेनेटल औरगन के दुरवलता होती है चाहा प्री मेच्वरेशन हो या मैस्टूर्वेशन के कारण हो वहाँ पर दोस्तों किसी को हैजा हो कुलरा किसी को 0 गया बद्बूदार दस्तों किसी को बहुत ज्यादा पसीनह आ रहा है दोस्तों वहां पर अगर किसी को आप दीकमेंस दोगे उसको बहुत बहुत ज़्यादा चिकनाई पुला होता है अंजाने में इसको दस्त हो रहा होता है थोड़ा थोड़ा अगर दस्त होता है चिकना होता है कई बार ब्लड निकलते होता है दोस्तों कई बार सब्सक्राइब देखने को मिलता है बहुत ब्रिलेंट मेडिसी ने दोस्तों हाइड आपको ठीक होता हुआ देखने को मिलता है दोस्तों इसलिए कई बार हमने देखा यूट्रस से अगर किसी को ब्लिडिंग हो रही है हाई डालुशन के बाद सेकेंड डालुशन दे दीजिए तुरंद नीऊट्रलाइज हो जाता है दोस्तों इसलिए टाइफट फीवर में कई बार पेशेंट इतना वीक हो जाता है कि विस्तर पहले जाता है उसका जो पिंपर्स बन रहते हैं वह काले बनते हैं कारबंकल होता ह के बाद सेकंड डालुशन दीजिए दोस्तों कई बार आप देखते हो जबड़े के लेवल पर दात का तूटकर अलग हो जाना यह नहीं दात इतने कच्छे हो जाते हैं कि चबाने में कोई कड़क्षी चबाते हैं आपका तूट के अलग हो जाता है वहाँ पर के साथ हम सब्सक्राइब के साथ हम सीपोर का देते हैं बहुत ब्रीलेंट काम करता है इन्फुरंजया हुआ मैंने पहले बता है नोस के लिवल पर दोस्तों सरदी से पैदा जितनी भी भिमारी होती है किसी भी कारण से दोस्तों पॉन्सिल सो वहाँ पर मसल्स का हड़ जाना यानि कि उसका डिस्ट्रोकेशन हो जाए जॉइंट का या किसी प्रकार का दोस्तों को डिस्ट्रक्षन हो जाए को प्रॉनिश्टी डेवलप हो जाय हाई डालुशन के बाद सिकंड डालुशन दो बहुत अच्छा रिजल मिलता है दोस्तों इसलिए जब आप ट्रिटमेट के रिलीज़ल government चुश्काश उसके बाद होता है कई ऐसा होता है को ख्रणा जाता है कई बार मैंसे के दौरान ब्रेस में बहुति हैं और ला जाती है कई बार हमने देखा आपको से गरम-गरम आसु तक महिला को आने लग जाते हैं ऐसी कंडिशन में सीवन का टोंडेट देन सेकंड डालिशन से प्रोटोकल जनरेट कीजिए कई बार आप देखते हो हाट में पल्पीडेशन होता है हाई फीवर होता है इचिंग होता है इसकी स्कीन में चुटी से दाने निकल आते हैं उसके बाद में डैलिर्यम जैसी कंडिशन होती है और पूरे बॉड़ी में चटपटाट होती है कोई भी आदमी ठंग से बैट नहीं पाता दोस्तों इसकीन एकदम ड्राय और आइलिट में देखोगे आप च्छोटी-च्छोटी स हाँ पर इंटर्नल मेडिसीन में एस्ट्विल कि आप सी लिमन वेंवन जी का प्रोटोकल तै करिए आप दीखेंगे कि आपके आइस की सारी डिसीजिस कवर हो जाती है तो आज यहीं रखते हैं आफिस ज्यादा हो जाएगा तो आप लोगों के उसकर हो जाएगा तो दोस्त किसी को कोई क्वेश्चनिंग तो पूछ लीजे क्या वा तो किसी को क्वेश्चन नहीं पूछना ठीके सब्सक्राइगा तो इसका हाई डालीशन बना सकते हैं वन थाउजंड में बिल्कुल नहीं सर संजीवनी न्यूट्रल बेस पे बना हुआ है और जहां तक मैं समझता हूं वह सेकेंड डालीशन में बना हुआ है और उसका न्यूट्रल डालीशन है आप उसको हाई पोटेंशन नहीं सकते हैं उल्टा काम करेंगी और एक क्वेश्चन ओर जैसे आपन बता है आप आप प्रहा रहे तो हिमार्चल को देश साइट गयो ना वहां के लोगों को वहां हमेशा हाइपक्सिया मिलेगा आप तो क्या होगा आर्बी सी काउन हमेशा बड़ा रहेगा आप हमेशा नेगी टूट अब तो ही रुजाब के लेगा आपको जी आप शुमल लोग करेंगे साइट क्या है उसको बारे में थोड़ा सा इंडिकेट कर दिजेगा और थोड़ा एक हमको कंफार्म कंफ्यूज कि जिसे जेनरल टॉनिक डिफॉइब याटी फाइव याटी सिक्स जो भी है उसमें अगर तो पहले बनाने के बाद उसको पांच पाइट रॉप डालना है या कि एक ही साथ डाल का स्टॉक मारना है आप आडियो सुन लीजे यही कोश्चन बार बार रिपीट मत करिए आप अब यह सुनिये पहले आप एक शर्ण अलो नमस्कार निश्चा पर यह पूछ जैसे पाइफाइड में वायरल में काफी रेजल्ट अप्से मिल रहे हैं तो और भी चोटी जो में काफी रेजल्टे मिलते हैं जैसे दो तिन प्रोटोगोलास से पूछ से उनके भी काफी बै अब यू री प्रोटेसर मैंने सेंड कर दी थी अपने ग्रुम से उसका को फ़ी बाद नी? अब बच्ची को या उसकी माँ को? तो लोगना के लिए जो भी पानी आप पी रहे हो उस पानी में करके पीजिए मां के दूप से फटावट बच्चे का इंस्किन ने किड्नी का ठीक हो जाएगा हो यूरीन तो को लियर आ रहा है है वैसे तुछ नहीं है आप दे दीजिए बढ़िया काम हो जाएगा कि अधिए अभी आपने क्या पड़ा फिर मैंने अभी तो बताया ना आपको सीवन में अधिए बिल्कुल क्लियर बताया उसके बाद भी पूछ रहे है क्या लोग हो आप आपको टूंडेट डालुशन दूर उसके बाद में सेकेंड डालुशन से शुरू करो या फस्ट डालुशन से शुरू करो अभी तो बताया यार मैंने इतनी माथा-पच्ची करने के आप उनको सीवन और आरी को ओली वाइल में मिलाकर दो बून डेली नाइट में आप उनको डलवाई है नाभी में ठीक है और सीवन का प्रोटोकल चला दीजे सिंगली हो जाएगा इसेम और प्रोटोकल सीवन और तौजन साउसेंट सीवन का आई पोटेंसी दोर उसके हलो जी हां सर एक रीनल सिस्ट का पेशेंट था सर उसको टीटमेंट देरियो मैं आपने बताया था प्रोटोकल तो सर में को यह पुछना है कि वह वेस्टेज मिरे बाहर निकलता है तो उसके कारण कोई सिस्ट हो सकती है क्या उसके चोटे से एक पिंपल था मतलब एक दाना और एक दो डोस और वह से एक दोस दे दो उसके बाद में आपको पता चल जाएगा कि अगर वह फूट के बाहर निकल गया तो और है आप दो तीन दोस दे देना उसको उसके बाद अगर वह बिलकुल खतम हो गया तो देने के जरवत नहीं अच्छा सर पैसे सर को रेलेशन ह प्लड निकलने के लिए जैसे मेडिसिन दी है मैंने उसको किड्नी के लिए तो इसलिए मुझी यह लगा बाड़ी में ब्लड और लिंप का इंप्योर केवल किट्नी से नहीं होता और भी बाड़ी में बहुत सारे और गन इंदा तो आप और गन के फंक्शन को देखो केवल और पर किड्नी के बहस पर आपने ही बता पाऊगे ठीक कि जर्म हालो अ